कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज की जो क्लास है आप लोगों की लोअर पीसीएस मेंस के रिगार्डिंग है, उनकी आंसर राइटिंग को, उनकी आंसर राइटिंग है, उनकी आंसर राइटिंग का जो स्किल है, कैसे वहाँ पर आंसर राइटिंग करनी है जीएस को लेकर, ठीक है। यानी लोअर जो पीसीएस का का एग्जाम है मेंस वाला, देखो गाइडेंस बहुत ज़रूरी होती है, मैं आपको पहले बता दे रहा। और ये मत समझना कि कोई भी अध्यापक या कोई भी हो आपको क्वेश्चन लिखाए ऐसे लिखिए, देखो ये चीज़ क्या होती है, आप प्रीलिम्स में तो आप एक हिसाब से सोच लीजिए कि टिक मार्किंग चल जाता है, यानी आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वहाँ पर आते हैं तो आप ये कर सकते हैं कि यार हाँ चलो ये पढ़ा, ये रट्टा मारा ये, लेकिन ये एक इंसान के अंदर का स्किल होता है मेन्स में आंसर राइटिंग लिखना, ठीक है। अब कई बच्चे जैसे गाइडेंस को लेकर आप मैसेज है, लगभग चार साढ़े चार हज़ार बच्चे, चार हज़ार बच्चे लोअर पीसीएस वाले टेलीग्राम के ग्रुप पे जुड़े हुए हैं, उनको मैं क्वेश्चन वगैरह सेंड करता हूँ हर दो दिन तीन दिन में। अगर आप उन क्वेश्चंस को करके जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि मैं सिलेबस देखता हूँ आपका, उस सिलेबस के हिसाब से जो क्वेश्चन बन सकते हैं, पुटअप हो सकते हैं, वही मैं डालता हूँ। अगर उनको आप कर रहे हैं, दो से ढाई महीने का समय भी आपके पास है, तब तक हम मान के चले सिलेबस का लगभग हर क्वेश्चन सेलेक्ट कर देंगे, भले ही हम दो से तीन दिन में आपके लिए जो क्वेश्चन है मैं वहाँ पे पुटअप करूँ, ठीक है। अब देखिए बच्चों, पहली बात है जैसे लोअर पीसीएस मेंस यानी फर्स्ट पेपर जो जीएस वाला है, इसकी आंसर राइटिंग को लेके बहुत ज़्यादा क्वेरीज, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं बच्चों के, सर इसको कैसे करना। और जो 90 डेज वाला चल रहा है, अभी आधों को ये तनाव हो गया होगा सर की आज क्लास नहीं आई, हमारा क्या होगा, हमारी आत्मा को कैसे अब शांति मिलेगी। वो मेरी जिम्मेदारी आपके एग्जाम से पहले मैं क्लास कैसे कंप्लीट कराऊँ, वो सब मेरा हेडेक है, वो आपका नहीं है। आप लोग बेफिक्र रह के रहिए। और ये खुद आप समझ रहे कि लोअर पीसीएस की क्लास आज आपकी लगभग दो हफ्ते बाद यहाँ पर मैं आ रहा हूँ, दो से तीन हफ्ते हो गए, तो एक आध क्लास बीच में लोअर पीसीएस के लिए आएगी। और इस सिर्फ और सिर्फ गाइडेंस को लेकर है कि कैसे वहाँ पर आंसर राइटिंग करनी है। देखिए आप सब जानते हैं 200 नंबर का आपका जीएस का पेपर है, भूल जाइए कि आप इसमें बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट आधारित क्वेश्चन आंसर लिखेंगे, यानी मैक्सिमम जो आपका आंसर राइटिंग का आता है वो 100 शब्द में आता है, यानी मैक्स सबसे बड़ा जो क्वेश्चन होगा उसके आंसर राइटिंग 100 शब्द में होती है। अब कई बच्चे ये कहते हैं कि सर हम 100 शब्द है तो कितना लिखें, कितने पेज, पेज नहीं गिनना है बच्चों, 100 शब्द में अगर आंसर आएगा तो यूकेपीएससी की जो मेंस की आंसर राइटिंग की जो कॉपी होती है उसका लगभग दो से सवा दो पेज, उसमें दो पेज लगभग कंप्लीटली सौ शब्दों में बनते हैं, ठीक है। वो क्योंकि छोटी कॉपी होती है, मतलब इस प्रकार की चौड़ाई बहुत कम होती है, तो आप सौ के साथ एक सौ बीस से एक सौ तीस जा सकते हैं, तो नो प्रॉब्लम, ठीक है, इतना चल जाता है, इतना कोई बड़ी बात नहीं है। और जो मैक्सिमम जो क्वेश्चन आपके आंसर राइटिंग के लिए आते हैं, क्या आते हैं, कोई पच्चीस शब्द में आते हैं और कोई पचास शब्द में आएगा, ठीक है, इस प्रकार से आपका आएगा। अब लिखिए, अब मुझे बताइए क्या अगर कोई आंसर आपको पच्चीस शब्द में लिखने को आता है, आप उसमें कॉन्सेप्ट देंगे या तथ्य देंगे, मुझे खुद बताइए। अब तथ्यात्मक ही होता है वो, बहुत ज़्यादा आप ये मत सोचिए कि यूपीएससी है या अपर पीसीएस का एग्जाम है जहां पर आप ढाई ढाई सौ तीन तीन सौ शब्दों में आंसर राइटिंग करते हैं, वहां तो कॉन्सेप्ट चल जाता है। लोअर पीसीएस का जिसका टोटल ही हंड्रेड शब्द में आपकी आंसर राइटिंग है, तो वहां आपके लिए बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं बनता कि आप उसको कॉन्सेप्ट समझाइए। यानी यहाँ पर जो रोल है आपका इस वाले में, इसमें आपको 50% जो होगा वो फैक्ट यानी तथ्यात्मक आंसर होगा और 50% आपकी क्या है, जैसे जो आंसर आएगा, ठीक है, क्या है, क्यों है, कैसे है, इस टाइप का, मतलब आप उसको बताओगे कि ये क्या चीज़ होती है, क्यों होती है, ये कैसे किया जा रहा है, इस प्रकार के। बाकी उसके फैक्ट यानी जो मैक्सिमम है, जो 25 शब्द वाले हैं टोटली शत प्रतिशत फैक्ट होगा, शत प्रतिशत फैक्ट आधारित होगा। और 50% में भी लगभग 75% फैक्ट होंगे, 50 शब्दों में जो आंसर लिखोगे 25% आपका क्या होगा, कॉन्सेप्ट होगा। यानी आपको इस प्रकार से आपके आंसर राइटिंग की स्किल को डेवलप करना है। यानी आपने जो आज तक ग्रुप सी लेवल हो या कुछ भी हो, वहां जो तथ्य पढ़े हैं उनके बारे में जो आपको सुना है, जो जाना है, वो भी आपकी आंसर राइटिंग का एक प्रकार से हिस्सा होगा। और ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा टिपिकल क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा घुमा फिरा के क्वेश्चन यहाँ लोअर पीसीएस में नहीं पूछे जाते हैं। क्यों? क्योंकि आप एक चीज़ याद रखना, लोअर पीसीएस जो अपर पीसीएस में तो चलो समग्र है, उसमें तो ये मानते हैं कि हर बैकग्राउंड के छात्र से उम्मीद की जाती है कि उसको चीज़ें आनी चाहिए, लेकिन लोअर पीसीएस के सिलेबस में आप लोग देखना, चाहे बीएससी बैकग्राउंड के छात्र हों या आपके बीए बैकग्राउंड के हों या बीकॉम हो या फिर आपके बीटेक वाले छात्र हों, कोई भी हो, ठीक है, ये हर क्षेत्र के हैं। और पेपर क्या है, एक पेपर है, उसी में इतिहास पूछनी है, उसी में भूगोल पूछना है, उसी में जो अपना इकोनॉमी पूछनी है, उसी में आपका पॉलिटी आनी है, उसी में करंट के इश्यू आने हैं, उसी में उत्तराखंड आनी है। तो आप ये मत सोचना कि हम बहुत ज़्यादा डेप्थ में, बहुत ज़्यादा डीप पढ़ के अपना कल्याण करें और ये सोच रहे होगे कि हमने जो है बहुत ज़्यादा डीप पढ़ दिया, ये पढ़ दिया, वो पढ़ दिया, कुछ फ़ायदा नहीं होगा। मैं आपको अभी भी कह रहा हूँ, आपको सिर्फ और सिर्फ उस चीज़ के बारे में, उसका पॉलिटिकल जो है मतलब डायमेंशन है, उसके हिस्टोरिकल जो डायमेंशन है, उसके कल्चरल जो इम्पैक्ट है, उसके जो इकोनॉमिकल जो मतलब इम्पैक्ट है, वो देखना है। यानी किसी भी आंसर राइटिंग को अगर आप देखोगे, आंसर राइटिंग को लिखोगे, सौ शब्दों में जब आपका आंसर आता है, ये देखना कि सबसे पहले कैसे शुरू करना है। देखिए मैं आपको बताता हूं कि आपका हंड्रेड शब्दों वाले का, देखो तीन के तीन मैं आपको बताता हूं। और याद रखना मैक्सिमम पेपर आपका पड़ा हुआ आएगा। और उत्तराखंड की तो बेफिक्र होके उत्तराखंड उत्तराखंड का बिल्कुल टेंशन मत लेना, ठीक है, क्योंकि उत्तराखंड अगर आपने ग्रुप सी या आपने प्रीलिम्स वगैरह या दो तीन साल से तैयारी कर रहे हैं तो उत्तराखंड जो आपको आता है किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन, उतने से आपका सफिशियंट होता, वो आपको आंसर राइटिंग में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। बाई चांस अगर उसने ये क्वेश्चन पूछ दिया, सपोज कोई मतलब जो हम नहीं जानते हैं, उसने एक सिलेबस पर टॉपिक दिया है राज्य के शैक्षणिक या हायर एजुकेशन से संबंधित कोई भी संस्थान वगैरह। अब सपोज एक क्वेश्चन आ गया, उसने कहा था कि फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, जैसे 50-50 शब्दों में लिखने को आ गया, एफआरआई के बारे में आपसे कहा कि 50 शब्दों में आपको आंसर, अब ऐसा नहीं आएगा, ये सिर्फ एफआरआई नहीं, दो तीन शब्द दे देगा। जैसे उसने एक सपोज लिख दिया एफ आर आई लिख दिया और उसमें पचास शब्दों में आंसर लिखना है। जैसे इंडियन मिलिट्री एकेडमी लिख दिया आई एम ए, इसके बारे में। और तीसरा आपने कोई ऐसी जो एजुकेशन से संबंधित कोई भी यूनिवर्सिटी है या कुछ भी है उसके बारे में लिखना है, तो आप इसमें एफ आर आई के बारे में पचास शब्द कैसे लिखोगे, क्या लिखोगे, यही तो बताओगे ना। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट स्टार्टिंग में, प्रारंभ में इस नाम से शुरू किया गया था, जिसको नाइनटीन हंड्रेड सिक्स में ये नाम दिया गया था। वर्तमान समय में इस जगह पर सिचुएटेड है और इतने से ही काम कर रहा है। इसका मुख्य कार्य इस क्षेत्र में है, ये इन इन क्षेत्रों में जो मतलब शिक्षण कार्य है, जो फॉरेस्ट से संबंधित कार्य है, शोध कार्य है, इस संस्थान में किए जाते हैं। यही तो बताओगे ना। तो आपको इतना परेशान उत्तराखंड के मतलब उत्तराखंड का तो टेंशन लेना ही नहीं है मेंस के आंसर राइटिंग में, स्पेशली लोअर पीसीएस में। हाँ, अपर पीसीएस में आपका कॉन्सेप्ट आधारित आएंगे। इसके अलावा आईएमए, आप बता दो कि आईएमए में क्या चीज़ होती है, आप बताओगे आईएमए किस चीज़ के लिए जाना जाता है, कहाँ पर है, कब इसको स्टैब्लिश किया गया था, ये किस क्षेत्र में काम कर रहा है, यहाँ से काम कौन कौन से क्षेत्र से मतलब जो मेरी जो है किस क्षेत्र में काम कर रही है, कहाँ पर लोग निकलते हैं, क्या करते हैं, यही तो करोगे ना, किस चीज़ की ट्रेनिंग होती है। तो इस प्रकार से जब उत्तराखंड में और बाई चांस चलो इस शैक्षणिक संस्थान से कल्चरल या कोई वो आता है आपका बायो मतलब ये स्पेयर वगैरह होते हैं, ये इन चीज़ों से संबंधित अगर कभी क्वेश्चन आते हैं तो आप सिंपल सी बात मुझे एक चीज़ बताना, जैसे आपका एक नॉर्मल सा क्वेश्चन आ गया नंदा देवी राजजात यात्रा के बारे में आ गया, या आपसे पूछ दिया कि जो नॉर्मल सी क्वेश्चन है एक बाई चांस आपसे ये पूछ दिया जो रिजर्व है यानी नाइनटीन एटी एट वाला जो यूनेस्को वाला में सम्मिलित है नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क, इसके बारे में आ गया, तो क्या बताओगे नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क जैव विविधता से परिपूर्ण है या भरपूर है, वर्तमान में या वर्तमान में क्या इन जिलों में ही फैला हुआ है, यूनेस्को की विश्व धरोहर में इसको इस तरह में सम्मिलित किया गया था, इसमें जैव के संरक्षण के लिए इनके लिए ये, ये कार्य किए जा रहे हैं, इस क्षेत्र में ये प्रोजेक्ट चलाए जा रहे हैं और ये जैव विविधता या पर्यावरण के लिए बहुत ही मतलब क्या है बेहतर चीज़ है। इस टाइप की तो चीज़ें बताओगे। तो उत्तराखंड का बहुत ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है। कभी भी आपको आंसर राइटिंग करनी होगी तो क्या करोगे, देखो सबसे पहले तीनों कैटेगरी के बताऊंगा, ठीक है। पहली कैटेगरी जो होगी आपके सौ शब्द में आंसर राइटिंग की आएगी, यानी अगर आपसे सौ शब्द में आंसर, और सबसे बड़ा क्वेश्चन यही होता है इसमें लोअर पीसीएस में जो वो मैक्सिमम हंड्रेड वर्ड वाला पूछता है, यानी सौ शब्दों में जिसकी आंसर राइटिंग करनी होती है। अब आपने जब शुरुआत किया सबसे पहले बताओगे, जैसे कोई भी क्वेश्चन आएगा आप डायरेक्टली ऐसा मत लिख देना, जैसे कोई क्वेश्चन आता है ये है इतने सन में हुआ था, ये किया गया था, वो ये बहुत ज्यादा नेगेटिव आंसर माना जाता है डायरेक्ट फैक्ट के आधार पर शुरू करना। आप सबसे पहले जैसे सौ शब्द में आ गया वो क्या है, मतलब क्या है वो चीज जिसके बारे में आएगा, यानी आप एक कॉन्सेप्ट के साथ चलो। यानी अगर आपसे कभी क्वेश्चन ये पूछता है कि भारत में, नॉर्मल सा क्वेश्चन पूछ दिया उसने, हिस्ट्री से पूछ दिया, भारत में राष्ट्रवाद के विकास के क्या कारण थे या भारत छोड़ो आंदोलन के प्रमुख कारणों की विवेचना कीजिए, सौ शब्दों में एक आंसर आ गया कि आप क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में लिखिए। या अब आप कई आंसर क्या करेंगे, भारत छोड़ो आंदोलन, आठ अगस्त 1942 से शुरू हुआ था। महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद इन लोगों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। भारत से अंग्रेजों को खदेड़ने के लिए इसको शुरू किया। वो जो आंसर राइटिंग वाला होगा वो वो ये नहीं देखेगा कि इसने क्या लिखा है, मैं इसको कितने नंबर दूं। उसको पता है कि इससे पहले मैंने किसकी कॉपी पढ़ी थी, इसके बाद मैं किसकी कॉपी पढ़ने जा रहा हूं। तो वो क्या करता है, कंपैरिजन करता है। यानी जब अगर हम सिंगल इंडिविजुअल एक कॉपी को लेके चलें तब तो वो अपने मन से कुछ भी नंबर दे सकता है, लेकिन मैंने बहुत अच्छा आंसर लिख दिया और उसके बाद आपकी कॉपी पढ़ी, आपने लिख दिया भारत छोड़ो आंदोलन इतने में शुरू हुआ था, इसका मुख्य कारण ये था, ये था, वो था, इस प्रकार से आपने लिख दिया। तो उसको पता है कि पहले वाले ने कॉन्सेप्ट के साथ शुरू किया था, फैक्ट भी डाले थे, उसको उसने दस में से सात नंबर दे दिए। और आपने क्या शुरू किया, उन्नीस सौ बयालीस में शुरू हुआ था, ये हुआ था, वो था, वो पहले पढ़ के आया है, वो आंसर राइटिंग पढ़ चुका हो, तो उसके साथ वो कंपैरिजन करेगा, वो कहेगा यार उसने ऐसा लिखा था, इसने ऐसा लिखा, तो आपको दस में से तीन नंबर दे देगा, तो आप तो ऐसे ही बाहर हो जाओगे। तो कभी भी सौ नंबर का जब आपको आंसर आएगा, सौ शब्दों का आंसर जो सॉरी आएगा, तो हमेशा उसको बताइए क्या। और क्वेश्चन पूछा क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में आप क्या जानते हैं या इसके कारण की विवेचना कीजिए, तो आप सीधे सीधे बताओगे ना, अंग्रेजों द्वारा भारत में जो आ, मतलब भारत का जो आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक रूप से जो शोषण किया गया था, उसके खिलाफ राष्ट्र में एक आक्रोश उत्पन्न हुआ, जिसकी परिणति, जिसका परिणाम किस रूप में आया, भारत छोड़ो आंदोलन के रूप में हमें देखा जा सकता है। यह आंदोलन अंग्रेजों को भारत से खदेड़ने के लिए इतने में शुरू किया गया था, जिसमें इन इनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। इसके प्रमुख कारणों में ये चीजें सम्मिलित हो सकती हैं। पॉइंट वन, भारत को जबरदस्ती द्वितीय विश्व युद्ध में सम्मिलित करना, क्रिप्स मिशन का जो प्रस्ताव था, या इसके अलावा जो अंग्रेजों ने भारत में जो आर्थिक शोषण किया था, इस प्रकार से जब आप तीन चार पॉइंट, चार पांच पॉइंट बना के घर से जाओगे तो उसको ये पता चल गया। उसने कहा कि इस बंदे ने शुरुआत की है, क्या था, उसके बाद उसने पता है क्यों था, कारण थे, और इसके परिणाम क्या हुए या किस टाइप के देखने को मिलता है। तो दो तीन पॉइंट उसको ये पता, मतलब आपको एक विजन बनाना है, कुछ नहीं करना है। आप घर से जाइए, आंसर का विजन बना के जाइए। आप अगर रटवा मार रहे हैं भारत छोड़ो भारत छोड़ो भारत छोड़ो, कुछ नहीं छोड़ोगे भारत, आयोग आपको छोड़ देगा, कहेगा भारत ये क्या छोड़ेगा, मैं इसको बाहर खदेड़ता हूं, इसके मार्क्स मैं बहुत कम कर देता हूं, क्योंकि वो ये जानता है कि सौ शब्दों के आंसर में वो ये आपसे ये अपेक्षा करेगा कि सारा का सारा तथ्य न हो, कुछ उसका कॉन्सेप्ट हो, कॉन्सेप्ट के आधार पर साथ साथ क्या हो, इसमें फैक्ट हो यानी तथ्य हो। तो आप इसकी आंसर राइटिंग करें, इससे लिए सबसे बेहतर परिणाम है। आप सौ शब्द वाले में क्या करोगे, देखो जब सौ शब्द में वो चीज आखिर है क्या, वो चीज आखिर है क्या, जो क्वेश्चन पूछा है सबसे पहले उसको बताओ। मतलब आप अपने मन से बताओ कि मुझे उसको बताना है, बताना है कि चीज है क्या, बताना है कि चीज है क्या, सबसे पहला काम करोगे, ठीक है। उसके बाद उसको क्या बताओगे, ये क्यों हुआ था, क्या हुआ था, क्यों, क्या के बाद <clears throat> क्यों ये चीज हुई थी, ठीक है। सेकंड नंबर में बताओगे, जैसे भारत छोड़ो आंदोलन आपने बता दिया कि ये ये था, ये ये हुआ था, क्यों हुआ था, उसी के अंदर आ गया। उसके बाद उसका क्या प्रभाव हुआ, क्या प्रभाव हुआ, क्या इफेक्ट पड़ा उसका, ठीक है, क्या प्रभाव हुआ। और उसके बाद लास्ट में एक लाइन अपना पॉइंट, खुद का पॉइंट, ठीक है, इसको ये देखा जा सकता है, इससे ये फायदा हुआ, अपना पॉइंट। यानी आप जब इस तरीके से तीन चार पॉइंट सौ शब्दों में बना के जाओगे तो फैक्ट कहां सम्मिलित करोगे आप। अब आप कहोगे सर फैक्ट कहां सम्मिलित करें, जब आप मिड मिड में पहुंच जाओगे फैक्ट से, देखो सौ शब्द में फैक्ट से शुरुआत मत करना, ठीक है, फैक्ट से शुरू मत करना। यानी भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में आता उन्नीस सौ बयालीस में शुरू हुआ था, ये हुआ था, ऐसे नहीं, पहले क्या था, क्यों हुआ था, उसमें क्या देखने को मिलता है, फैक्ट डालोगे आप बीच में, कहाँ बीच में, यानी मिडिल मिडिल में, जब जब लिखोगे इतने में शुरू हुआ था, यहां से शुरू हुआ था, तो बीच बीच में जैसा आना चाहिए, ताकि आपके जो आंसर राइटिंग पड़ेगा उसको लगना चाहिए कि हाँ इसके अंदर एक आंसर लिखने की समझ है। सिर्फ और सिर्फ सौ शब्द वाले में मैं कह रहा हूं। अब दूसरा आता है पच्चीस शब्द वाला। अब आपको कि सर अब बताइए क्या मैं ही हमारे पच्चीस शब्द निकल जाएंगे कि बेवकूफ समझ रखा है हमको, इतने भी बेवकूफ नहीं है कि आपके बहकावे में, मैंने कहा चल कोई बात नहीं कि मत आ मेरे बहकावे में। पच्चीस शब्द में आपका आंसर आया, ठीक है। अब आपसे कहा कि पच्चीस शब्द में आंसर लिखो, इसकी शुरुआत ही फैक्ट से करनी है, क्योंकि वो जानता है कि पच्चीस शब्द में फैक्ट लिखना बहुत, मतलब सॉरी कॉन्सेप्ट लिखना बहुत कम है। पच्चीस शब्द कितना होगा, यहां से लिखा, यहां से लिखा, इतने में खत्म कर दिया तीसरे पैराग्राफ में, ठीक है। यानी पच्चीस शब्द में जब आंसर लिखोगे, फैक्ट क्या के बाद सीधे फैक्ट, ठीक है, क्या पहला पॉइंट क्या, सेकंड पॉइंट फैक्ट, बस इतना ही लिखना है। अब आप कहोगे सर एक एग्जाम्पल बता दीजिए। एग्जाम्पल के तहत मुझे ये लगा रम्माण उत्सव, पच्चीस शब्द ऐसे आ गया, ठीक है, क्या आया रम्माण उत्सव। आपसे क्वेश्चन में पूछता है उत्तराखंड से रम्माण उत्सव, इस पे कहा कि पच्चीस शब्द में आप लोग आंसर लिखिए, क्या लिखोगे? तो रम्माण उत्सव चमोली जनपद के इस जगह का एक सांस्कृतिक, एक कल्चर, यानी हमारा जो सांस्कृतिक से सांस्कृतिक रूप से परिपूर्ण एक उत्सव है जिसमें ये किया जाता है। वर्तमान में यूनेस्को की ये विश्व धरोहर में सम्मिलित किया गया है। बस वो तो क्या पच्चीस शब्द, वो ये जानता है कि इस बेचारे ने स्टार्टिंग चमोली से कि उसको पता है कि उस जगह पे ये होता है और इसमें ये किया जाता है, यानी वो क्या है, रम्माण एक सांस्कृतिक उत्सव है, सांस्कृतिक रूप से मनाया जाने वाला उत्सव है जो कि यहाँ पर होता है। वर्तमान में यूनेस्को की विश्व धरोहर में इसको इतने में सम्मिलित किया गया था। वो तो गया। या देश विदेश में प्रचलित यह उत्सव जो कि, या ऐसे भी शुरू करते हो, देश विदेश में प्रचलित यह सांस्कृतिक उत्सव जो कि यूनेस्को की विश्व धरोहर में इतने में सम्मिलित किया गया था, चमोली के इस जगह पर मनाया जाता है, इसमें यह होता है। हो तो क्या पच्चीस शब्द, मतलब आप दो सेंटेंस बनाने, प्रॉपर परिपूर्ण बनाने हैं दो सेंटेंस। पहला ये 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 था, इतने में इसमें ये किया गया था और वर्तमान में ये चीज है। हो तो क्या पच्चीस शब्द, यानी आपका जब पच्चीस शब्द में आंसर लिखने को आएगा तो फैक्ट की उसमें क्या होनी चाहिए, मजबूती होनी चाहिए, क्योंकि वो ये जानता है कि पच्चीस शब्द में कॉन्सेप्ट के लिए स्पेस ही नहीं है, कहां डालोगे बताओ कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट ही लिखोगे तो पता ही नहीं चलेगा। अब सपोज किसी ने कहा ना, सर ने हमें कहा कि भाई कॉन्सेप्ट पे आधारित आंसर लिखना लिखना और मैं पच्चीस शब्द वाले में कॉन्सेप्ट डालता हूं, लिखने बैठा हूं, रम्माण उत्सव सांस्कृतिक रूप से मनाए जाने वाला चमोली का एक उत्सव है जिसमें भगवान इसकी इसकी ये पूजा की, खत्म 25 शब्द, उसको पता ही नहीं, आंसर राइटिंग खत्म। तो 25 वाले का आंसर 30 तक जाता है, ठीक है। जब कभी भी 25 शब्दों में होगा 30 शब्दों में जाता है। तो छोटा से दो सेंटेंस है, आप ये मान के चलो कितने सेंटेंस बनेंगे इसमें, दो प्रॉपर सेंटेंस बनेंगे जिसमें फैक्ट भी हो और क्या, यानी वो चीज क्या है, और सेकंड उसमें फैक्ट डाल देना कि ये इसमें तथ्य क्या है, इसमें ये, ये बनाया जाता है, इतने में इसको शामिल किया जाता है, ये होता है फैक्ट, ठीक है। तो इतने से आपका 25 शब्द वाले की आंसर राइटिंग हो जाएगी। तीसरा जो आता है आपका, अगर वो 50 शब्द वाला पूछता है, 50 शब्द में आपको शुरुआत करनी है दो पॉइंट से, यानी सबसे पहले क्या तो हमेशा रहेगा बच्चों, हमेशा याद रखना कि क्या से शुरुआत करनी ही करनी है। यानी हम ये जानना चाहते हैं, आपके एग्जामिनर को ये बताना चाहते हैं कि ये चीज़ होती क्या है। अब आपके एग्जामिनर को ही पता नहीं चल पा रहा कि मेरा बच्चा, मेरा छात्र जिसकी मैं कॉपी चेक कर रहा हूँ, उसे होश ही नहीं है कि वो लिख क्या रहा है, उसने बताया ही नहीं कि वो क्या लिखना चाह रहा है। तो ऐसे में आपकी गाड़ी जो है वो डगमगा सकती है, आपको दिक्कत हो सकती है, आपकी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो पहली चीज़ उसमें क्या डालना, फिर उसके बाद उसमें बताना फैक्ट, सेकंड पॉइंट पे क्या बताना, फैक्ट बताना है, ठीक है। और तीसरी चीज में उसको उसका प्रभाव, यानी जो भी चीज बता दो उसका प्रभाव, ठीक है, या उसके बारे में उसका परिणति या उसका परिणाम या कुछ इस टाइप का चीज बता देना, तो आपको क्या मिलने देखने को मिलेगा 50 शब्द में। अब देखिए, जो छात्र बहुत अच्छा मतलब ये सोचता है कि मैं आंसर राइटिंग करूं, मैं आपसे एक चीज हमेशा कहूंगा बच्चों, आप जीएस का पेपर दो, आप आ, मतलब ये ऐसे राइटिंग का आ, मतलब पेपर दो, ठीक है, जो भी है, कभी भी आप ये चीज़ देखना, अगर आपको लगता है कि आपके पास स्पेस है, एक आध पॉइंट आपके दिमाग पे आ रहे हैं, यानी कहीं पे भी, तो कभी अगर आपको उस आंसर राइटिंग में पर्यावरण से संबंधित कोई मुद्दा मिल गया, पर्यावरण, इसको पक्का डालना, ठीक है। पर्यावरण से संबंधित अगर कभी कोई मुद्दा आपको, आप ऐसे तो पता नहीं चलेगा कि पर्यावरण का मुद्दा कहाँ गया, वो तो आप जब पेपर देने जाओगे या आप जब भी प्रैक्टिस करोगे तो आपको ये लगा कि इस आंसर राइटिंग में कहीं ना कहीं पर्यावरणीय प्रभाव हम डाल सकते हैं। यानी अगर आपसे ये पूछ दिया, जैसे भारत में बढ़ते या विश्व में बढ़ते हुए ग्लोबल जो वार्मिंग है यानी वैश्विक तापन है, उसके प्रमुख कारण क्या हैं, इस तरीके से डाल दीजिए। तो उसके प्रमुख कारण के अलावा यह क्वेश्चन ऐसे पूछ दिया, विश्व में जो वैश्विक तापन है उसके क्या प्रभाव देखने को मिल सकते हैं, 100 शब्दों में लिखने को मिलेगा, ठीक है। तब ऐसी जगह आपको क्या करना है, पर्यावरण से संबंधित कोई बहुत स्ट्रांग पॉइंट या एक्ट है, जिसमें एक्ट मतलब अधिनियम, जिसमें कोई ऐसी धारा हो जो सरकार प्रयास कर रही है, इस टाइप की चीजें डालना। और इसके अलावा सरकार उस चीज पे सरकार का एक पॉइंट पक्का डालना, सरकार ने क्या किया, यानी सरकार का जो पॉइंट है, सपोज सौ शब्दों में आपको आंसर लिखने को आता है, किसी योजना के बारे में आ गया या कोई भी ऐसा आ गया, तो उसमें ये देखना करंट में सरकार ने उस चीज़ के लिए क्या काम किया है। ये बहुत ज़्यादा खाने में धनिए का काम करता है। धनिया भी नॉर्मल नहीं, जैविक वाला, गोबर वाला, जिसको जो मतलब यहाँ से 200 मीटर दूर उग रहा होगा, खुशबू यहाँ आ रही होगी, ऐसे धनिया का काम करता है। वो धनिया नहीं जो आप मंडी में लेके जाते हो, दस रुपये का इतना बड़ा पकड़ा देते हैं ज़बरदस्ती, ले जा ले जा करके, इतना होता है। खुशबू नाम की चीज़ नहीं है। खुशबू सूंघोगे थोड़ा सा घिसेगा वहाँ पे, सूंघने उस टाइम तो लगता है लेकिन कुछ नहीं होता, वो आर्टिफिशियल होता है, ऐसा आंसर नहीं, ठीक है। तो आप ये देखना जब आप आंसर राइटिंग करोगे उसमें सरकार का क्या रोल है, यानी सरकार ने क्या कोई योजना चलाई है या कोई सरकार की कार्यक्रम है, इस टाइप का अगर आपको लिखने को मिलेगा तो जरूर इस टाइप का आप लोग उसमें क्या करोगे, पॉइंट को इंक्लूड करोगे। ये आपके भविष्य के लिए, आपके आंसर राइटिंग के लिए बहुत बेहतर साबित हो सकता है। यानी पर्यावरणीय प्रभाव और सरकारी, बाकी जितने भी ऐसे राइटिंग हैं, जितने भी आपके जीएस आंसर राइटिंग हैं, कभी भी उसका आर्थिक प्रभाव, उसका राजनीतिक प्रभाव, सामाजिक प्रभाव और उसका भूगोल, यानी तीन चार पॉइंट अगर आपको कहीं दिख गई, जैसे आप आंसर राइटिंग लिखने गए, उसके आर्थिक इंपैक्ट, राजनीतिक, सामाजिक, भूगोल, इस टाइप की अगर चीज डायमेंशनली छू दिया आपने, थोड़ा उसके भूगोल के बारे में, थोड़ा इतिहास के बारे में, थोड़ा उसका पॉलिटिकल इश्यू, थोड़ा उसका जो इकोनॉमिकल इश्यू, ये तीन चार पॉइंट अगर आपने बता दिए तो आपके लिए बहुत ज़्यादा क्या करेगा, फायदेमंद साबित होगा। होपफुली चीज़ें आपकी समझ आई होंगी। फिर मिलते हैं अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिए। Thank you.